Supaul में अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के मौके पर पुलिस द्वारा उत्कृष्ट कार्य के लिए 11 महिला अधिकारी और कर्मियों को प्रशस्ति पत्र देकर सम्मानित किया गया। बता दें कि समाहरणालय के टीसीपी भवन में आयोजित कार्यक्रम में डीएम महेंद्र कुमार,एसपी मनोज कुमार ने चयनित अधिकारी और कर्मियों को प्रशस्ति पत्र देकर सम्मानित किया, जिसमें 11 महिला पुलिस शामिल है। तो वहीं महिला थाना अध्यक्ष प्रेमलता भूपाश्री को दिए गए सम्मान के पीछे उनकी कार्यकुशलता, मामले का समय निपटारा, आरोपियों को समय पर सलाखों के पीछे भेजने के साथ साथ लोगों को जागरूक करने की दिशा में सार्थक पहल है। इसके अलावा भूपाश्री ने अपने कार्यकाल में पॉक्सो एक्ट के कई आरोपियों को आजीवन कारावास की सजा भी दिलाई।
ग्यारह लोगों को सम्मान मिला है।
सम्मान देने का क्या उद्देश्य है?
ये अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के अवसर पर जिन महिला वर्दीधारियों ने बेहतर काम किए, उनको सम्मान देने के लिए, उनके कार्य को सराहना के लिए और महिलाओं के प्रति कृतज्ञता व्यक्त करने के लिए।
वहीं अन्य महिला पुलिसकर्मी जिनको सम्मानित किया गया, उनमें रानी कमल, प्रीति कुमारी, गीता कुमारी, प्रतिभा कुमारी, स्वीटी कुमारी, वीना कुमारी, प्रियंका कुमारी सहित अन्य शामिल है। ये सभी महिला पुलिस सिपाही शेरनी दल का अंग है, जो शहर में मनचलों और चेन स्नेचर पर पिछले कई माह से नियंत्रण किए हुए हैं। बता दें कि सदर बाजार में बढ़ती छेड़खानी के मद्देनजर एसपी मनोज कुमार ने तत्काल शेरनी दल का गठन किया था, जो अत्याधुनिक हथियार से लैस होकर खुद बाइक चलाती है। साथ ही मनचलों को ऑन द स्पॉट पकड़ने में कामयाबी हासिल कर रही है। दस महिला सिपाही का जत्था जो शेरनी दल का हिस्सा है, उन्हें इसी उत्कृष्ट कार्य को लेकर सम्मानित किया गया। पंजाब केसरी टीवी के लिए Supaul से सुभाष चंद्रा की रिपोर्ट।